हम लोग सीटेट का क्लास ले रहे हैं और नंबर सिस्टम पढ़ रहे हैं और नंबर सिस्टम का नेक्स्ट टॉपिक है डिविजिबिलिटी रूल। और हम लोग ये जो क्लास ले रहे हैं सो ट्यूशन स्टाइल से ले रहे हैं। ट्यूशन स्टाइल से इसीलिए क्योंकि ट्यूशन में जैसे आपको कॉपी में बताया जाता है, सर आपके बगल में बैठे रहते हैं और आपको कॉपी में बताते हैं, तो उसी तरह हम लोग ट्यूशन स्टाइल से DIVISIBILITY रूल सीखेंगे आप। ठीक है, DIVISIBILITY रूल हर किसी के लिए इंपॉर्टेंट है, तो आप ये वीडियो को पूरा देखिएगा और आपको अब DIVISIBILITY रूल में कभी दिक्कत नहीं आएगा। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं टू का DIVISIBILITY रूल। DIVISIBILITY रूल क्या होता है, किसी भी नंबर को देखते के साथ हम लोग कैसे बता सकते हैं कि ये नंबर टू से डिवाइड होगा कि नहीं, थ्री से होगा कि नहीं, तो उसी रूल को हम लोग बोलते हैं DIVISIBILITY रूल। तो टू से डिवाइड होने का, तो जैसे हम लोग प्लेस बताए, किसी नंबर में प्लेस होता है वंस, टेंस, हंड्रेड, थाउजेंड, तो हम लोग को टू से DIVISIBILITY रूल में वन यूनिट प्लेस को देखना पड़ेगा, वन प्लेस को देखना पड़ेगा। यहाँ zero, two, four, six, eight ये सब नंबर रहेगा, तो ये नंबर पूरा नंबर टू से डिविजिबल होगा, नहीं तो टू से डिविजिबल नहीं होगा। क्या समझे आप लोग? जैसे कोई एग्जांपल दे देते हैं टू से DIVISIBILITY रूल का, जैसे हो गया five, six, seven, eight, four, तो हम लोग पूरे नंबर टू से डिविजिबल होगा कि नहीं, तो हम लोग को पूरा नंबर देखने का जरूरत नहीं है, लास्ट का सिर्फ यूनिट डिजिट देखेंगे, देखेंगे कि क्या zero, two, four, six, eight में से कोई है, तो देखेंगे हाँ फोर है, तो ये पूरा नंबर टू से डिविजिबल होगा। हम फिर एक और एग्जांपल लेते हैं five, six, nine, three, two, one, तो ये देख रहे हैं हम लोग कि पूरा नंबर टू से डिविजिबल होगा कि नहीं, तो देख रहे हैं कि लास्ट का यूनिट डिजिट वन है, तो ये पूरा नंबर इसके अंदर नहीं आया यूनिट डिजिट, तो ये पूरा नंबर टू से डिवाइड नहीं होगा। तो चलिए हम लोग सीख गए टू से DIVISIBILITY रूल कि लास्ट में इतना इतना होना चाहिए। ठीक है, तो ये आसान था, समझ में आ गया होगा। अब थ्री का DIVISIBILITY रूल हम लोग देखते हैं। तो थ्री का DIVISIBILITY रूल क्या है, तो कोई भी अगर नंबर दिया हुआ है टू, सिक्स, सेवन, एट, तो ये सारे नंबर का जो डिजिट है, सारे डिजिट को, ये पूरे नंबर का डिजिट को हम लोग सम करते हैं। अगर सम, अगर सम डिवाइड होगा थ्री से, तो वो नंबर भी थ्री से डिवाइड हो जाएगा। तो चलिए हम लोग सम करते हैं, एट और सेवन फिफ्टीन, फिफ्टीन और सिक्स आपका हो गया ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और टू हो गया आपका ट्वेंटी थ्री। तो ट्वेंटी थ्री थ्री के टेबल में नहीं आता है, तो ये डिवाइड नहीं होगा। ठीक है, एक और हम एग्जांपल लेते हैं सेवन एट सिक्स, ये देखते हैं seven eight seven eight fifteen, fifteen और सिक्स ट्वेंटी वन, तो ट्वेंटी वन डिवाइड हो रहा है थ्री से, तो ये पूरा नंबर थ्री से डिवाइड होगा। तो यानी हम लोग क्या किए, पूरा नंबर का डिजिट सम लिए, यानी पूरा डिजिट को सम कर लिए, seven eight plus six is equal to twenty one, देखिए ये डिवाइड हो रहा है, तो ये पूरा नंबर भी डिवाइड होगा। ठीक है, तो इसमें हम लोग देखेंगे सम ऑफ डिजिट देखेंगे। ठीक है, फोर, फोर में जैसे हम लोग बताएँ नंबर में वंस, टेंस, हंड्रेड प्लेस होता है, तो हम लोग यहाँ वंस और टेंस प्लेस को देखेंगे। अगर वंस और टेंस प्लेस डिवाइड हो गया फोर से, तो पूरा नंबर फोर से डिवाइड हो। जैसे कोई एग्जांपल लेते हैं six, seven, eight, nine, two, four, तो जैसे हम लोग टू में देखते थे, तो टू में हम लोग क्या देखते थे, यूनिट प्लेस को। यहाँ देखेंगे दो प्लेस को, तो दो प्लेस वाला देख रहे हैं ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर क्या फोर से डिवाइड हो रहा है, तो हो रहा है। तो मतलब क्या हुआ कि ये पूरा नंबर फोर से डिवाइड होगा, इसमें हमको और कुछ देखने का जरूरत नहीं है। ठीक है, आपको समझ में आ गया।
तो टू और फोर में सिमिलैरिटी है कि इसका लास्ट डिजिट देखेंगे, इसका लास्ट टू डिजिट देखेंगे फोर में, ठीक है? तो लास्ट का टू डिजिट ट्वेंटी फोर है तो यानी ये डिवाइड होगा फोर से, ठीक है? और अगर हम एक और एग्जांपल लेते हैं seven eight nine six four तो देख रहे हैं sixty four sixty four four से डिवाइड हो रहा है तो ये पूरा नंबर भी फोर से डिवाइड होगा। फाइव का बहुत आसान है, फाइव का आसान क्या है, फाइव में जो है यूनिट प्लेस में या आप बोल सकते हैं वंस प्लेस में, जो लास्ट के प्लेस में वहाँ सिर्फ जीरो या फाइव हो, सिर्फ जीरो या फाइव होगा तो, तो इसको हम लोग बोलेंगे कि ये डिवाइड होगा फाइव से। जैसे हम लोग देखते हैं टू फाइव सिक्स फाइव, तो क्या ये डिवाइड होगा फाइव से, तो हो जाएगा, ठीक है, फाइव से डिवाइड, क्योंकि यूनिट डिजिट में फाइव है, या फाइव होना चाहिए या जीरो होना चाहिए, तो वो फाइव से डिवाइड होगा। चलिए सिक्स से, तो सिक्स का कोई रूल नहीं है। सिक्स में हम लोग देखते हैं सिक्स किससे किससे मल्टीप्लाई करके बनता है, टू और थ्री से, टू थ्री जा सिक्स होता है। तो टू ऐसा नंबर जो टू का DIVISIBILITY रूल भी फॉलो करे और थ्री का DIVISIBILITY रूल भी फॉलो करे तो वो सिक्स से कटेगा। जैसे हम लोग यहीं सेवन एट सिक्स वाला एग्जाम्पल लेते हैं, तो हम लोग देखते हैं सबसे पहले टू से डिविजल है कि नहीं। सिक्स का डिविजिबिलिटी चेक करने के लिए सबसे पहले टू से होगा कि नहीं, अगर टू से होगा ही नहीं तो सिक्स से नहीं होगा, इसलिए सबसे पहले टू से चेक करेंगे। तो टू से चेक करने के लिए यूनिट प्लेस देखेंगे कि zero two four six eight है कि नहीं, तो देखिए सिक्स है तो मतलब ये टू से डिविजुअल है, यानी टू से डिविजुअल है। अब थ्री से है कि नहीं, तो थ्री से देखने के लिए सबका sum seven eight fifteen fifteen six twenty one, twenty one भी डिविजुअल है, यानी थ्री से भी डिविजुअल है, टू से भी डिविजुअल, तो ये पूरा नंबर सिक्स से भी डिविजुअल होगा। यानी सिक्स का DIVISIBILITY रूल देखने के लिए टू थ्री से भी देखेंगे, दोनों से अगर होगा तो ही होगा, अगर दोनों में से किसी एक से भी नहीं हुआ तो नहीं होगा। जैसे सेवन एट नाइन, तो सबसे पहले टू से देखेंगे तो लास्ट में नाइन है, तो नाइन तो टू से डिविजुअल नहीं है, तो मतलब ये पूरा नंबर सिक्स से डिविजुअल नहीं होगा। आगे थ्री से चेक करने भी नहीं जाएंगे हम लोग, ठीक है। अब एट का, जैसे हम लोग टू में देखें कि लास्ट का एक डिजिट और फोर में देखें लास्ट का टू डिजिट फोर से डिविजुअल होना चाहिए, एट में देखेंगे लास्ट का थ्री डिजिट एट से डिविजुअल होना चाहिए। जैसे हम लोग देखते हैं फोर एट वन सिक्स, तो लास्ट का थ्री डिजिट, यहाँ हम लोग पूरा नंबर नहीं, लास्ट का थ्री डिजिट देखेंगे एट से डिविजुअल है कि नहीं। अगर लास्ट का थ्री डिजिट एट से डिविजुअल है तो ये पूरा नंबर एट से डिविजुअल है। तो आप देख रहे हैं लास्ट का थ्री डिजिट एट से डिविजुअल है, एट वन जा एट, एट टू जा सिक्सटीन, यानी ये पूरा पूरा एट से डिवाइड हो जाएगा क्योंकि लास्ट का थ्री डिजिट। इसमें क्या देखते हैं एट में, एट में देखते हैं लास्ट का थ्री डिजिट, ठीक है, लास्ट का थ्री डिजिट हम लोग देखते हैं। इसमें फोर में क्या देखते हैं, फोर का लास्ट का टू डिजिट, लास्ट का टू डिजिट हम लोग देखते हैं, ठीक है। और हम लोग टू में क्या देखते हैं, टू में देखते हैं लास्ट का वन डिजिट, लास्ट का वन डिजिट, ठीक है। और आपको समझ में आ गया होगा टू टू फोर, ठीक है, टू फोर और एट ये सिमिलर है, लास्ट का वन डिजिट, लास्ट का टू डिजिट और लास्ट का थ्री डिजिट, ठीक है। अब हम लोग नाइन देखते हैं, तो नाइन सिमिलर है थ्री के जैसा। नाइन का अब देखते हैं हम लोग, ठीक है। तो नाइन में क्या है, इसमें भी हम लोग देखने देखते हैं सम ऑफ डिजिट, क्या देखते हैं, सम ऑफ डिजिट देखते हैं, ठीक है। इसमें भी देखते हैं अगर सम ऑफ डिजिट नाइन से डिवाइड है तो पूरा नंबर भी नाइन से डिवाइड होगा। जैसे हम लोग एक एग्जांपल लेते हैं नाइन वन एट सिक्स थ्री ठीक है? ये एग्जांपल है। तो इन सबका सम देखते हैं। तो नाइन और वन टेन टेन और एट एटीन एटीन और six twenty four twenty four और थ्री ट्वेंटी सेवन तो क्या ट्वेंटी सेवन डिवाइड होता है? तो नाइन थ्री जा ट्वेंटी सेवन तो देखें हम लोग डिवाइड हो जाता है। तो यानी ये नाइन से डिवाइड होगा। ये पूरा नंबर, ये पूरा नंबर नाइन से डिवाइड होगा क्योंकि इसका सम नाइन से डिवाइड है। तो ये आप सिमिलर देखिए किसके जैसा? थ्री के जैसा। थ्री में भी अगर सम डिवाइड होगा थ्री से तो ये हो जाएगा। ठीक है? नाइन में भी अगर सम डिवाइड होगा, सम डिवाइड होगा अगर नाइन से तो ये भी डिवाइड हो जाएगा, पूरा नंबर भी डिवाइड हो जाएगा नाइन से। टेन एकदम इजी जैसे फाइव में हम लोग देख रहे थे कि फाइव में क्या देख रहे थे कि ज़ीरो और फाइव होना चाहिए लास्ट डिजिट। टेन से डिविजिबिलिटी के लिए हम लोग को बस लास्ट डिजिट क्या होना चाहिए? ज़ीरो होना चाहिए। लास्ट डिजिट क्या होना चाहिए? ज़ीरो होना चाहिए। जैसे कुछ भी नंबर हो टू सिक्स सेवन एट इसके पीछे अगर ज़ीरो आ गया तो ये हंड्रेड परसेंट टेन से डिवाइड होगा। अगर ज़ीरो के अलावा कुछ भी है तो टेन से डिवाइड नहीं होगा। ठीक है, अब इलेवन सबसे इंपॉर्टेंट और सबको समझने में थोड़ा सा परेशानी होता है तो इसीलिए अब हम लोग इलेवन को अच्छा से करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं इलेवन। इलेवन का एक एग्जाम्पल से आपको हम समझाएँगे, ठीक है? इलेवन एग्जाम्पल से आपको समझ में आएगा। जैसे हम लोग बोलते हैं इसमें क्या करते हैं, हम लोग ऑड प्लेसेस का जो नंबर रहेगा उसमें ऑड प्लेसेस का सम करेंगे, ठीक है, माइनस करेंगे इवन प्लेसेस के सम के साथ, ठीक, इवन प्लेसेस के सम के साथ हम लोग इसको माइनस करेंगे और जो भी नंबर आएगा वो या तो ज़ीरो आना चाहिए या फिर या वो नंबर ज़ीरो आना चाहिए या फिर वो नंबर डिवाइड हो जाना चाहिए अलेवन से। या तो ज़ीरो आना चाहिए या फिर डिवाइड होना चाहिए अलेवन से, तो वो नंबर होगा डिविजल अलेवन से। तो एक, एक एग्जांपल देखते हैं हम लोग, वन सेवन नाइन फोर। तो ये देखिए इधर से काउंटिंग स्टार्ट करते हैं हम लोग, याद रखिएगा अपने राइट हैंड साइड से काउंटिंग स्टार्ट करेंगे, one two three four, four हो गया तो ये हो गया वन, ये हो गया टू प्लेस, ये हो गया थ्री। आपको बस लिख रहे हैं अभी स्टार्टिंग में, आपको लिखना नहीं है, आपको स्टार्ट करना वन से, तो ऐसे करके जोड़ना वन और ये थ्री वाला को, ये ऑड प्लेस हो गया, ऑड प्लेस का सम, तो यानी सेवन और फोर कितना हो गया अलेवन। इवन प्लेस वाला सम नाइन और टेन कितना हो गया, नाइन और वन कितना हो गया टेन। तो ये दोनों का डिफरेंस कितना आ गया, ये दोनों का डिफरेंस आ गया आपका, ये दोनों का डिफरेंस आ गया वन, वन आ गया, तो यानी ये पूरा नंबर अलेवन से डिवाइड नहीं है। क्यों आना चाहिए, जीरो आना चाहिए या अलेवन आना चाहिए। एक और एग्जांपल हम लोग लेते हैं वन थ्री थ्री वन, इसमें देखते हैं वन प्लेस ये है तो अब हम लोग लिखेंगे नहीं, और ये थर्ड ये ऑड प्लेस है, तो वन और थ्री कितना हो गया फोर, और थ्री और वन कितना हो गया फोर। तो इवन प्लेस और ऑड प्लेस के नंबर को हम माइनस किए तो देखिए कितना आ गया जीरो, जीरो आ गया, तो मतलब ये पूरा नंबर अलेवन से डिवाइड होगा। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। इसी तरह कोई भी बड़ा नंबर लिखे हम लोग, इसी तरह कोई भी हम लोग बड़ा नंबर लिखते हैं जैसे nine zero one one five three, तो इसका ऑड प्लेस का सम थ्री वन जीरो और फाइव वन और नाइन से सम कर लेते हैं तो थ्री वन फोर फोर यहाँ लिख देते हैं, फाइव और वन सिक्स, सिक्स और नाइन आपका हो गया कितना, सिक्स और नाइन हो गया फिफ्टीन। तो ये आपको DIVISIBILITY रूल होप सो पूरा क्लियर हो गया होगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल अभी ग्रोइंग एज में है, आपका सपोर्ट का बहुत ज़रूरत है, ठीक है, तो आप ज़रूर से ज़रूर अपना सपोर्ट दिखाएं। Thank you.